जय श्री राधे, जय श्री श्याम, हर हर महादेव। devbhoomi uttarakhand में एक बार पुनः आपका स्वागत है। haridwar yatra में आगे बढ़ते हुए आज हम आपको ले चल रहे हैं ऋषिकेश में बने जानकी सेतु पर। और आज से शुरू होता है हमारा पहाड़ों का सफ़र। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना मनमोहक दृश्य नज़र आ रहा है। पहाड़ों की सुंदर वादियाँ, आसमान कितने नीचे प्रतीत हो रहा है। तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। बहुत ही सुंदर लोकेशन पर ले चल रहा हूँ। जानकी सेतु को सेम लक्ष्मण झूला और राम झूला के आकार का बनाया गया है और हम आपको अगली वीडियो में राम झूला और लक्ष्मण झूला भी दिखाने वाले हैं। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर कमेंट करते चलें, इससे आज का हमारा उत्साह और भी डबल हो जाएगा। और चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि ऐसी सभी वीडियो आपको मिलती रहे सबसे पहले। और अब मैं सीधा पहुंच गया हूं जानकी सेतु पर। यहां से मैं आपको दर्शन करा रहा हूं पहाड़ों के बीच गंगा मैया पर बने जानकी सेतु के। देखिए इस एडवेंचर प्लेस को, देखिए इस ब्यूटीफुल दृश्य को जो आपके मन को अति प्रसन्न करेगा और घोर आनंद की अनुभूति होगी। वैसे मैं आपको बताता चलूं, ऋषिकेश योग नगरी के नाम से जानी जाती है। यहाँ लोग दूर दूर से योग साधना करने आते हैं और आप भी यहाँ गंगा मैया के किनारे घाटों पर बैठकर योग साधना कर सकते हैं और गंगा मैया में स्नान का आनंद भी ले सकते हैं। मैं आपको यहाँ तक लाया हूँ तो मेरा फ़र्ज भी बनता है कि यहाँ के नॉलेज भी आपको दूँ। तो जानकी सेतु के बारे में बताना चाहूँगा, लगभग चौदह वर्ष के इंतज़ार के बाद इस पुल का निर्माण हो पाया है। बीस नवंबर दो हज़ार बीस को मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इस पुल का लोकार्पण किया है। गंगा नदी पर बना ये पुल ऋषिकेश में मुनि की रेती पर टिहरी गढ़वाल और पौड़ी गढ़वाल दो जिलों की सीमाओं को जोड़ता है। इसको थ्री लाइन में व्यवस्थित किया गया है। बीच की लाइन में पैदल यात्री चलते हैं और साइड की दोनों लाइन में दो पहिया वाहन आने जाने को मेंटेन किया गया है। इसकी लंबाई लगभग तीन सौ छियालीस मीटर बताई जाती है। इससे ऋषिकेश से स्वर्ग आश्रम और परमार्थ निकेतन आने जाने की सुविधा बहुत अच्छी हो गई है और जानकी सेतु के बनने से राम झूला का लोड भी आधा हो गया है। यह स्थान बहुत ही सुंदर और शांत स्थान है। यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं के लिए बैठने की, आराम करने की बहुत ही उचित व्यवस्था बनाई गई है। और ये सब दृश्य दिखाते हुए, ये सब नज़ारा दिखाते हुए मैं आपको अब ले चलता हूँ सीधे जानकी पुल के ऊपर। यहाँ के सुंदर दृश्य को निहार सकते हो, यहाँ के सुंदर दृश्य को आप देख सकते हो। और जैसे कि मैंने बताया, ये थ्री लाइन में मेंटेन किया गया है। आप देख सकते हो बीच के रास्ते से पैदल यात्री आ रहे हैं और साइड के रास्ते दोनों तरफ की दो पहिया वाहनों के लिए बनाई गई हैं। ये इसी तरह से बहुत ही अच्छे ढंग से मेंटेन किया गया है, बहुत ही मजबूती से मेंटेन किया गया है। और यहाँ पर आप यहाँ की सुंदरता, यहाँ का ये भव्य दृश्य, सुंदर दृश्य, सुंदर नज़ारा आप मेरे साथ देख सकते हो। और हम इसी पर आगे बढ़ रहे हैं और आगे बढ़ते हुए हम आपको इसकी सुंदरता दिखाते हुए पुल को क्रॉस करके आगे निकल रहे हैं। और यहाँ बहुत ही मनमोहक दृश्य है।
पुल के ऊपर खड़े होकर मैं आपको एक बार चारों तरफ का व्यू दिखाना चाहूँगा। पहाड़ों की वादियों में हंसता खेलता ये स्थान आप देख सकते हो, कितना सुंदर और मनमोहक स्थान है। और इसी कड़ी में हम आगे बढ़ रहे हैं, पुल की दूसरी साइड में पहुंच चुके हैं हम। हम आपको दिखाना चाहेंगे यहाँ दूसरी साइड में बने सुंदर घाट। और, और अब फाइनली हम आपको दर्शन कराते हुए हम पहुंच गए हैं जानकी सेतु पर बने वानप्रस्थ आश्रम के पास। ये दो घाट हैं, बहुत ही सुंदर और साफ स्वच्छ घाट बना रखे हैं। यहाँ मैं सबसे पहले आपको गंगा मैया की ये पावन धाराएं दिखाऊंगा, ये बहता हुआ निर्मल जल दिखाऊंगा। बहुत ही तेज बहाव है यहाँ पर और बहुत ही सुंदर दृश्य है। पहाड़ों की वादियों के बीच ये गंगा मैया की बहती अविरल धाराएं मन को पावन, मन को शांत और मन को तृप्त कर रही हैं। आप हमारे साथ देख रहे हो, ये पुरुष घाट पर हम खड़े हुए हैं, आप देख रहे हो अभी। और यहाँ पर ये योग साधना के लिए पूरा पार्क बना रखा है, पूरा स्पेशल जोन बनाया है, यहाँ बैठकर आप साधना कर सकते हो। और आप देख रहे हो ये हम खड़े हैं वानप्रस्थ आश्रम पर बने इन सुंदर घाटों पर, जहाँ से हम आपको ये सुंदर स्थान के दर्शन करा रहे हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी सभी वीडियो मिलती रहें सबसे पहले। जय श्री राधे, जय श्री श्याम, हर हर महादेव, हर हर शंभो।